नमस्कार। जैसा कि आप जानते हैं, उच्चतर माध्यमिक स्तर पर हिंदी की पाठ्यपुस्तकों में जयशंकर प्रसाद पढ़े और पढ़ाए जाते हैं। आज इस कार्यक्रम में पाठ्यपुस्तक में संकलित जयशंकर प्रसाद की कविता कार्नेलिया का गीत पर चर्चा करेंगे। कार्नेलिया का गीत चंद्रगुप्त नाटक से लिया गया है। आइए सबसे पहले उस गीत का सस्वर वाचन कर लें। अरुण यह मधुमय देश हमारा, जहाँ पहुँच अनजान क्षितिज को मिलता एक सहारा। सरस तामरस गर्भ विवाह पर नाच रही तरुशिखा मनोहर, छिटका जीवन हरियाली पर मंगल कुमकुम सारा। लघु सुरधनु से पंख पसारे, शीतल मलय समीर सहारे, उड़ते खग जिस ओर मुँह किए समझ नीड़ निज प्यारा। बरसाती आँखों के बादल बनते जहाँ भरे करुणा जल, लहरें टकराती अनंत की पाकर जहाँ किनारा। हेम कुंभ ले उषा सवेरे, भरती ढुलकाती सुख मेरे, मंदिर उगते रहते जब जगकर रजनी भर तारा, अरुण यह मधुमय देश हमारा। इस सस्वर पाठ के बाद इस कविता से जुड़ी कुछ जिज्ञासाओं के समाधान के लिए आज हमारे बीच विषय विशेषज्ञ के रूप में हैं प्रोफेसर नित्यानंद तिवारी। प्रोफेसर नित्यानंद तिवारी दिल्ली विश्वविद्यालय के प्रोफेसर एवं विभागाध्यक्ष रहे हैं। उन्होंने 35 साल तक अध्ययन अध्यापन किया है। तो ऐसे विद्वान से हम सुनना चाहते हैं आज इस कविता के के विश्लेषण और व्याख्या कार्नेलिया के गीत पर वो प्रकाश डालेंगे प्रोफेसर नित्यानंद तिवारी जी।
प्रसाद के चंद्रगुप्त नाटक से जो कार्नेलिया का गीत है, उसके संदर्भ के रूप में मैं पहले यह चर्चा करना चाहता हूँ कि जिस समय यह गीत लिखा जा रहा था, जिस समय यह नाटक लिखा जा रहा था, उस समय साम्राज्यवाद का एक तरह से बहुत ही क्रूर शासन और व्यापार भारतवर्ष में चल रहा था। साम्राज्यवाद अपने खिलौने रूप में केवल हिंदुस्तान में ही नहीं, बल्कि दुनिया के और कई देशों में व्याप्त था। प्रसाद ने जब यह नाटक लिखा तो नाटक की विषय वस्तु तो बहुत पुरानी है।
लेकिन उसकी संवेदना आधुनिक है। अपने आप में ये बड़ी महत्वपूर्ण बात है कि विषय तो ईसा पूर्व या चौथी शताब्दी ईस्वी का हो, लेकिन उसकी संवेदना आधुनिक हो, यह बहुत बड़ा रचनाकार ही कर सकता है और प्रसाद ने अपने नाटकों में यह संभव बनाया। सेल्यूकस साम्राज्यवादी है, विस्तारवादी है। उसी की बेटी है कार्नेलिया, लेकिन कार्नेलिया सहज मनुष्य है। कैसे वो सहज मनुष्य हो गई और कैसे उसका पिता साम्राज्यवादी हो गया, ये एक खास रहस्य है। और कार्नेलिया इस इस तनाव को व्यक्त करती है। इतना ही नहीं, वह इस तनाव से आगे जाकर के एक परिश्रमित अवस्था में पूरी तरह से भारत को स्वीकार कर लेती है। वह भारत से प्रेम करती है, वह मानवतावादी है, उसमें भारत भाव है। यह भारत भाव एक विदेशी में पैदा हो रहा है। भारतीयों में भी यह भारत भाव आधुनिक युग में ही पैदा हुआ, क्योंकि उपनिवेशवाद, कॉलोनियलिज्म से लड़ाई आधुनिक युग में ही हुई। इसलिए भारत भाव की और राष्ट्र भाव की आवश्यकता भी आधुनिक युग में ही थी। कार्नेलिया में जो भारत भाव है वह पूर्वाग्रह मुक्त है, वह बहुत स्वच्छंद है। उसे अपने, उसे भारत को अपना देश मानने में और भारत के सौंदर्य पर मुग्ध होने में कोई अड़चन नहीं है। उसका मन भाव उन्मुक्त है। पिता का पूर्वाग्रह उपनिवेशवादी है। इस तरह अप्रत्यक्ष रूप से कार्नेलिया के भीतर एक विरोध की संरचना है। पिता साम्राज्यवाद, वह स्वयं भारत भाव, और इन दोनों का एक स्ट्रक्चर, इन दोनों का, इन दोनों की एक संरचना अर्थात कार्नेलिया। इसलिए कार्नेलिया केवल भाव से नहीं बनी है, कार्नेलिया साम्राज्यवाद और भारत भाव के टक्कर से भी बनी है।
यह टक्कर मैंने जैसे आपको बताया कि भाववादी नहीं है, वह संघर्ष परक है, संघर्ष परक संरचना है वो। उसमें विचार परखता है और कैसे विचार भाव को अधिक गहरा बनाते हैं, इसका प्रमाण हमें इस गीत में मिलता है। कार्नेलिया कहती है कि यह देश अरुण है। अरुण सूर्य की, सूर्योदय की लालिमा से युक्त जो प्रकाश है, जितने प्रदेश में फैला है, वह सारा भारत है और यह देश हमारा है। प्रकृति के संपूर्ण विवरणों को कार्नेलिया अपने भीतर आत्मसात करती है। कार्नेलिया अनुभव करती है कि यह वह प्रदेश है, यह वह देश है जहाँ पहुँचने के बाद ज्ञान और भाव की नई दिशाएँ खुलती हैं, जहाँ पहुँच अनजान क्षितिज को मिलता एक सहारा। अनजान क्षितिज, अनजान क्या है? यानी जो जीवन में अब तक नहीं जाना गया है, जिसकी उसकी संभावनाएँ खुलती हैं। यहाँ यहाँ संकेत मिलता है कि कार्नेलिया पश्चिमी बुद्धि की अपर्याप्तता और भारतीय बुद्धि की पर्याप्तता को स्वीकार कर एक विश्व बुद्धि के निर्माण में सक्रिय है। यही नई दिशाएँ हैं। यह बड़ी महत्वपूर्ण समझ है प्रसाद की, जिसमें वो भारतीय और पश्चिमी बुद्धि का संघर्ष देखते हैं। अनेक जगहों पर प्रसाद जी ने भारतीय और पश्चिमी बुद्धि के संघर्ष को प्रस्तावित किया है और चित्रित किया है अपने साहित्य में। और कार्नेलिया भी के भीतर भी, उसके व्यक्तित्व में भी यही विन्यस्त है, लेकिन उसके साथ साथ उसके भीतर संघर्ष से जो जो टकराहट निकलती है, वह टक्कर की झंकार विश्व बुद्धि है। अंततः कार्नेलिया विश्व बुद्धि के निर्माण में जो अनजानी है, अनजानी किनके लिए? साम्राज्यवादी राष्ट्रों के लिए, पश्चिमी जो उपनिवेशवादी बुद्धियाँ हैं उनके लिए है, और कार्नेलिया के माध्यम से यह विश्व बुद्धि प्रकाशित होती है। इस कविता में सबसे अधिक जटिल पंक्ति है, सरस तामरस गर्भ विभा पर नाच रही तरुशिखा मनोहर। इसमें कल्पना पर कल्पना पर कल्पना का उपयोग किया गया है। सरस, जिसमें रस हो, सजीव, तामरस, कमल, गर्भ, यानी उसका जो संपुट है, भीतरी भाग, उस संपुट में जो विद्यमान जो पराग है, उस पराग से प्रकाश फैल रहा है। यानी कमल, सरस कमल, उसका संपुट संपुट में पराग पराग से निकलने वाली विभा, निकलने वाला प्रकाश झलमला रहा है और उस प्रकाश पर तरु शिखाएँ नाच रही हैं। कल्पना कीजिए, नदी है या तालाब है और उसमें कमल है, उसका संपुट खिला हुआ है, पराग है, उसमें से प्रकाश निकल रहा है और किनारे के पेड़ों की जो सबसे ऊँची फुनगियाँ हैं, वे उस प्रकाश पर नाच रही हैं। यह कल्पना है जो बुद्धिगम्य है, अगम्य नहीं है, बुद्धिगम्य है, लेकिन थोड़ी सी जटिल है। छिटका जीवन हरियाली पर मंगल कुमकुम सारा, और पूरे भारतीय जीवन पर हरे सजीव जीवन से भरपूर भारत पर जैसे मंगल कुमकुम लालिमा, चाहे वो कमल की हो या सूर्योदय के समय की सूर्य की हो, लेकिन लालिमा का कुमकुम जैसे बिखेर दिया गया हो, तो इसमें सरसता जीवन के, जीवन की ताजगी के साथ साथ मंगल कामना भी छिपी हुई है। अब मंगल कामना का क्या तात्पर्य है? मंगल कामना का तात्पर्य नहीं कि भारतवासियों को सब सुख मिल जाए और दूसरों को न मिले। मंगल कामना का अर्थ है कि विश्व व्यवस्था के अनुकूल हो जाए। हमारा अपने व्यक्तिगत कल्याण मंगल का अर्थ नहीं है, बल्कि विश्व व्यवस्था के अनुकूल हम हो जाएँ। हम जिस योग्य हैं हमको वही मिले, दूसरे जिस योग्य हैं उनको वही मिले। ये विश्व व्यवस्था है और यही मंगल है। तो सारा जो भारतीय जीवन है वह मंगलमय हो जाए। इंद्रधनुष के समान पंख फैलाए हुए है, तमाम दिशाओं से भारत में पक्षी आते हैं और वो शीतल मलय समीर सहारे, खूब ठंडे मलय समीर के सहारे सहारे यहाँ उड़ता, उड़ते हुए आते हैं और जिस ओर मुँह किए आते हैं वह भारत है, वह उनका नीड़ है, वह उनका घोंसला है, वह उनका अपना घर है। तो वह केवल मनुष्य के लिए ही नहीं महत्वपूर्ण है, बल्कि पक्षियों के लिए भी भारत उनका अपना ही है, उतना ही मंगलमय है। बादल यहाँ बरसते हैं जैसे करुणा बरसती है। बादलों का बरसना और करुणा का बरसना, दोनों को समरूप बनाया है प्रसाद जी ने, और इस समरूपता में प्राकृतिक जीवन और मानवीय जीवन दोनों एक दूसरे में एक मेक हो जाते हैं। प्राकृतिक प्राकृतिक जीवन और मानवीय जीवन में अलगाव नहीं है, बल्कि एक मेकता है। लहरें टकराती अनंत की पाकर जहाँ किनारा। अब ये जो पंक्ति है वो थोड़ा कल्पना और करनी पड़ेगी। यह अनंत और शांत, यानी अनंत, असीम और सी, सीमा, असीम और सीमा दोनों का ज्ञान हो जाता है हमें भारत में। भारत एक ऐसा देश है क्योंकि असीम भी सत्य है और ससीम भी सत्य है, और इन दोनों का जो सहयोगी इन दोनों की जो सहयोगी संरचना है वह मनुष्य की मूलभूत संरचना है। प्रसाद जी फिर कल्पना करते हैं कि उषा सोने के कुंभ में जल लेकर के स्वागत करती है भारतवर्ष का, जब सब ऊँघते रहते हैं। इस प्रकार से यह भारतवर्ष का एक स्तवन गीत है और इसमें भी कल्पना की उतनी ही महत्वपूर्ण भूमिका है जितनी देवसेना के गीत में।